हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू में चैनल आज की वीडियो में हम इस सुन्दर सी कूर्ती की कटिंग स्टेचिंग सीखेंगे वीडियो में मैंने आपको स्टेप बाइ स्टेप करना बताया है अगर आपका कोई और साइज है तो आप मेरे सारे स्टेप को फॉलो करें जिससे आप किसी भी साइज की कूर्ती की कटिंग कर लेंगे और लास्ट वीडियो में मैंने आपको ये पलाजो बनाना सिखाया है जिसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है और स्क्रिन पर भी मेंशन कर दिया है इस्क्रिन पर आप क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते है इसमें लेस मैंने ओपर से अटैच करी है बाद में लेकिन जैसे इसकी cutting and staging इस वीडियो में बताई है सेम आप वैसे ही ये प्लाजो बनाए जिससे ये प्लाजो आपका 2 मीटर कपड़े में बनकर तयार हो जाएगा और मेरा आपको आज का वीडियो पसंद है तो प्लीज में इस वीडियो को लाइक जरूर करें अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज जाने से पहले मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा तो चलिए अब शुरू करते हैं मैंने कुर्ती के लिए सिर्फ 2 मीटर cotton फाब्रिक लिया है और ये कपड़ा डबल में रखा है यहां से देखें फाब्रिक का open side है यहां से फाब्रिक का folded side है अपनी requirement के according कपड़े को एक side से center से fold करेंगे मेरे measurement में फुल कूर्ती की length रहेगी पैते सिंच इसमें हम 1.5 inch margin seam allowance के लिए आड़ करेंगे और एक इंच नीचे से कपड़े को फोल्ड करने के लिए फुल लेंद 25 में डेरिंच एट किया हो गया 35-46 सिंच तो यहां से 36-46 सिंच पे निशाल लगाएंगे अब पहले हम इसको यहां से कट करके इसी की सीध में कपड़े को निकाल लेंगे मेरे फाब्रिक का प्रिंट एक सा है इसलिए किसी भी डारेक्शन में हम शोल्डर की मार्किंग कर सकते हैं लेकिन अगर आपके फाब्रिक का प्रिंट एक डारेक्शन में है जैसे मोटिफ जो बने होते हैं वो उपर के लिए जा रहे हैं उपर की तरफ shoulder की marking करें फैब्रिक के print का आप ध्यान रखे ही cutting करें जैसा कि मेरा एक्सा है तो हम किसी भी तरफ shoulder की marking कर सकतें इस size में full shoulder लेंगे 14 inch जिसका half हुआ 7 inch आर मौल की length 7 inch लेंगे Waste के निशान के लिए 85 तेरा inch पर लगाएंगे चाक आप कहां तक खुला रखना चाहते हैं उसके लिए आप शोल्लर से लेंध ना पलें तो मेरे मेजरमेंट में हम खुला रखेंगे 20 इंच तक तो यहां पर 20 इंच पर लगाएंगे यहां से कमर कर साइज है मेरे मेजरमेंट में 33 इंच जिसका 1 पूर्ट हुआ सवा आठ इंच सेंटर से सवा आठ पे लगाएंगे फुल वेस्ट है 28 इंच जिसका 1 पूर्ट हुआ साथ इंच तो वेस्ट के लिए साथ इंच पे लगाएंगे फुल चेस्टे चौते सिंच जिसका वन फोर तुआ साड़े आठ इंच तो यहां से साड़े आठ पे लगाएंगे शेप हम कर्व स्केल से देंगे कर्व स्केल को इस निशान से यहां तक रखे और बाहर की तरफ निशान लगाएं फिर इसको ऐसे रखा और यहां से निशान लगाएं फिटिंग के निशान से आगे के लिए लगबख सवो इंच मार्जन लूजिंग और सीम अलाउंस के लिए आठ करेंगे तो यहां से सवो इंच पे निशान लगादेंगे सेम ऐसा ही निशान इस निशान पे लगाएं फुल शोल्डर है 14 इंच, जिसका हाफ हुआ 7 इंच, सेंटर से 7 इंच पे लगाएंगे नेक की विट लेंगे सवा 3 इंच यहाँ से शोल्डर हाफ इंच डाउन कर दे इस निशान को यहाँ से मिलाएं यहाँ पे आर मोल का शेप दे अब यहाँ से हम सेम निशान पे कटिंग करेंगे अभी यहाँ तक ही करेंगे सिर्फ यहाँ पे कट लगा दे एक कट यहाँ पे भी लगाएं एक यहाँ पे लगाएं एक सेंटर पे इसमें फुल दामन लेंगे हम बीस इंच जिसका हाफ हुआ दस इंच यहाँ से दस इंच पे लगाएंगे इस निशान को फिटिंग के निशान से मिलाएं नीजे से हमने एक इंच मार्जन तावरिक को फोल्ड करने के लिए लिया है तो साइट से भी एक इंच ही कपड़ा फोल्ड करेंगे तो यहाँ से एक इंच पे लगा दे और इस निशान को बराबर कर दे अब यहां से cutting कर दें इसमें से अभी सिर्फ एक पार्ट लेंगे नेक की cutting करने के लिए paper canvas लेंगे और इसे center से fold करें इसमें पहले हम front neck बनाएंगे neck की width रखी हमने सबा 3 इंच यहां से सबा 3 इंच पे लगाया मेरे measurement में front neck की length रहेगी 7 इंच जिसमें half inch seam allowance का add करेंगे तो यहां से इस तरह cross में साड़े साथ पे लगाएंगे अब इसमें आप अपने according neck का shape दे दूजे अब इस निशान पे cutting करें अब इस निशान से लगभग पॉन इंच का margin लेके cutting कर देंगे अब एक अलग से कपड़े का piece लें और इस कपड़े पर पहले ये वाली cutting जिस तरफ से canvas shine कर रही है उस तरफ से चिपका दें इसे चिपकाने के बाद ये वाली cutting बिल्कुल बराबर से रखें जिससे आपका neck बिल्कुल एक बराबर से इसके उपर चिपक जाएगा इसको चिपका दिया अब center वाले piece को हटा देंगे इससे neck देखें बिल्कुल एक बराबर से चिपक जाएगा अब canvas के इधर से लगबग half inch का margin लेके cutting करें अब canvas के बराबर से कपड़े को fold करके शिलाई लगाएं अब इसे center से fold कर दें और center पे cut लगाएं कुर्टी के center वाले cut से इस piece के cut को बराबर मिलाते वे रखें ये देखें ये जो line बनी हुई है ये हमारी कुर्टी का center है इसके बिल्कुल center point को यहाँ से मिलाएं और center पे सिलाई डाल दे फिर canvas के बिल्कुल किनारे किनारे से इसी shape में सिलाई लगाएंगे अब यहाँ से half inch का मार्दल लेके इसी shape में cut कर दे यहाँ पे cut लगा दे अब इसे यहाँ से पीछे की तरफ पलट दे और उपर से कच्ची सिलाई लगाएं अभी कच्ची सिलाई लगाई है यहाँ पे बाद में हम side से hamming करके कच्ची सिलाई को खोल लेंगे इसी तरह से मैंने back part में भी neck को बना लिया है अब इसके उपर उल्टा रखें और अभी हम यहाँ से सिर्फ एक shoulder ही attach करेंगे और इस lace को यहाँ से ऐसे रखेंगे और neck के इसी shape में मिलकुल किनारे किनारे से सिलाई लगाके पूरी lace को attach कर देंगे जब पूरी neck में lace को attach कर देंगे उसके बाद ही यहाँ से shoulder को attach कर देंगे आर्मोल को ऐसे फैलाकी रखें क्रॉस पट्टी लें और इसे center से fold करें फिर side से बराबर मिलाते हुए रखें जब आप क्रॉस पट्टी को attach करेंगे तो आप इस armhole को नहीं खीचेंगे सिर्फ क्रॉस पट्टी को खीचते हुए ही ऐसे खीचते जाएंगे और बराबर मिलाते जाएंगे इस तरह से इतना margin लेके सिलाई लगाएं अब इसे पीछे की तरह पलट दें ऐसे पलट देंगे और ओपर से सिलाई लगाएं अब fitting की सिलाई लगाएंगे इधर भी same fitting का निशान लगा दिया armhole से बीलकुल बराबर मिलाएं और fitting की निशान पर सिलाई लगाएं जब आप fitting की सिलाई लगाएं तो जो हमने चाक का निशान लगाए है यहाँ पर सिलाई को lock कर दें फिर यहाँ से घुमाते हुए एक और सिलाई लगा लें अब नीचे से दामन और चाक फोल्ड करेंगे यहाँ से भी हमने एक इंच मार्जन टाप्रिक को फोल्ड करने के लिए एड़ किया है तो पहले इसे आधा फोल्ड करें फिर इस निशान से उपर के लिए फोल्ड कर दें और साइट से भी एक इंच का margin एड है तो पहले half fold करें फिर इसे एक बार और fold कर दें यहां से जो हमारा fitting का निशान है इसको बिल्कुल यहां से ऐसे fold कर दें अब यहां से इसको बिल्कुल बराबर से वैसे ही मोड लें जितना हमने नीचे मोड दें ऐसे यह set हो जाएगा अब इस पे एक निशान मार दें cotton का कपड़ा है इसलिए अच्छे से line बिन जाएगी तो इसको ऐसे fold कर लेंगे और बिल्कुल किनारे किनारे से सिलाई लगा देंगे यहां से देखे friends दामन और चाक को fold कर दिया है जब आप इधर से आएंगे तो यहां पे सिलाई को घुमाते हुए से इधर भी वैसे ही fold कर दें अब आपको तीन तरीके की lace लेनी है यह mat वाली lace है यह zigzag गोटापटी lace है और यह pom pom lace है इस lace को इसके नीचे ऐसे रखे और इसको side से रखे ऐसे मिलाते हुए विल्कुल नीचे से रखे जब यहां पे आएंगे तो यहां से हम इसको ऐसे ही घुमा देंगे यहां पे देखिए अभी जोल आ रही है तो इसको ऐसी रहने देंगे इसको ऐसे घुमाते हुए ही अटाच करते जाएंगे लेस को अटाच करते हुए जब चाक वाले हिस्से पे आएंगे तो जहां से चाक खुला है वहां से उपर के लिए एक इंच पे निशान लगाएं पॉमपम लेस को ऐसे दबाते हुए जहां से चाक खुला है वहां तक अटाच करेंगे सिर्फ अब इसे यहां से ऐसे कर दे इसको ऐसे मोल्ड ले इसका जो कॉर्णर है यह इस निशान तक आ जाएगा फिर इसको यहां से नीचे के लिए फोल्ड कर दे पॉमपम लेस को यहां से मोड देंगे और फिर से यहां से इसको ऐसे दबाते हुए अटैच कर देंगे यहां पर आपको बिल्कुल मिलाते हुए ही इसको अटैच करना है जिससे इस तरह से तिकोना टाइप का बन जाएगा अब जिग्जग गोटा पट्टी वाली लेस लेंगे और देखे कॉर्णर पर हमने इसको ऐसे ही अटैच किया था यहां पर इसको ऐसे रखेंगे बिल्कुल साइट तक ऐसे बराबर मोडेंगे फिर इसको पल्लेट लेंगे इधर के लिए जिससे ऐसे कौन टाइप का अराम से बन जाएगा फिर ये वाली लेस को यहां से इसके अंदर ऐसे रखेंगे और इसको दबाते हुए बिल्कुल किनारे किनारे से सिलाई लगाएंगे इस तरह से पूरे में लेस को अटैच कर लिया है अब हमें कौटन वाली लेस लेनी है और यहां से लगबग हाफ इंच की दूरी लेते हुए इस लेस को ऐसे अटैच करना है इसको भी यहां से ऐसे मोड़ते हुए अटैच कर देंगे ये लेस भी पूरे में अटैच कर दी है और अब ये कुर्ती का डिजाइन पूरा कम्प्लीट हो गया है प्लाजो के साथ इस कुर्ती का डिजाइन काफी सुन्दर है बहुत अट्रैक्टिव लग रहा है आपको अगर पसंद आया हो तो अपना फीडबेक हमें कमेंट बॉक्स में जरूर दे वीडियो पसंद आया हो लाइक जरूर करें चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट जरूर करें मिलेंगे जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ अब तके लिए बाई थैंक्यो पो वाचिंग गाईज